हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त जतिंदर, आपका मैं welcome करता हूं IT support की इस वीडियो पे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है, जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है youtube की क्रिएट ऑप्शन में जाकर आपको क्या चीज़ें मिलती हैं, उसमें आप क्या-क्या ऑप्शनों को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अपलोड की ऑप्शन आपको वहाँ पे दी जाती है, गो लाइव की ऑप्शन आपको दी जाती है, क्रिएट पोस्ट की ऑप्शन आपको दी जाती है, न्यू प्ले लिस्ट की आपको ऑप्शन वहाँ पे मिलती है और न्यू प्रोडक्ट की आपको ऑप्शन वहाँ पे मिलती है। बट इन ऑप्शनों से आप क्या-क्या कर सकते हैं, अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आपको यहाँ से क्या फ़ायदा हो सकता है, अगर आप ब्लॉगर हैं तो आपको इन ऑप्शनों से क्या मिल सकता है, अगर आप ट्रैवलर हैं तो आप ट्रैवलिंग करते हुए एक शहर के ऊपर काफ़ी सारी वीडियो बनाते हैं तो आप चाहते हैं कि उसकी एक प्ले लिस्ट बन जाए कि मैं अगर चंडीगढ़ में आया हूँ तो चंडीगढ़ में मैंने छः जगह देखी है तो छः जगह की एक प्ले लिस्ट बन जाए कि अगर कोई पर्सन आपकी एक वीडियो देखता है वो आपकी बाकी बची हुई सारी वीडियो देखे। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि service, blog and travel, other service, मतलब कि अदर सर्विस में आप लगा लीजिए, अगर आप योगा करते हैं, अगर कोई क्लासेस वगैरह देते हैं, तो ये वीडियो उनके लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़ें उनके लिए बताऊंगा कि जो चीज़ें आप वहाँ पे कर सकें और आपके चैनल पे बहुत सारे व्यू आए। तो मैं आपको ले जाता हूँ सीधा डेस्कटॉप पर और डेस्कटॉप पे जाके हम बात करते हैं, इन प्ले लिस्ट के बारे में बात करते हैं कि क्रिएट ऑप्शन में क्या-क्या कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें आपको बिल्कुल ही क्लियर करूंगा। प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को आखिर तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा।
दोस्तों आज हम बात करेंगे क्रिएट ऑप्शन के बारे में। क्रिएट ऑप्शन क्या होती है, तो सीधा ही मैं अपने YouTube स्टूडियो पे आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे क्रिएट ऑप्शन दी हुई है और साथ ही साथ जब आप चैनल अपना या मोबाइल पे ओपन करते हैं या फिर आप डेस्कटॉप पे ओपन करते हैं तो यहाँ पे भी आपको चैनल के ऊपर एक क्रिएट ऑप्शन मिल जाती है। पर यहाँ पे आपको सिर्फ तीन ऑप्शन दिखाई दे रही होंगी। बट हम जब डैशबोर्ड पे आते हैं, स्टूडियो पे आते हैं, यूट्यूब स्टूडियो पे, तो यहाँ पे हमें काफ़ी सारी मल्टीपल ऑप्शन मिलती है। तो ये क्या होती है और ये किस काम आती है, इसके ऊपर आज बात करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन होती है वीडियो अपलोड वीडियो। जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं यूट्यूब के ऊपर, मैं क्लिक कर देता हूँ, जब भी आप अपलोड करते हैं किसी वीडियो को तो ये ऑप्शन आपको दिखाई देती है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ सिलेक्ट करना होता है वो फाइल को या वो वीडियो को जो आप अपलोड करना चाहते हैं यूट्यूब के ऊपर, तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। पहली ऑप्शन तो आपके सामने मैंने क्लियर कर दी। अब बात करते हैं दूसरी के बारे में। अब दूसरी बात है गो लाइव। अगर आप लाइव को स्ट्रीम करना चाहते हैं यूट्यूब के ऊपर तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा गो लाइव के ऊपर। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे मैं लाइव होने वाला हूँ थोड़ी देर में। मेरे चैनल पे जितने भी सब्सक्राइबर हैं यहाँ पे आप सब्सक्राइबर को नोटिफिकेशन कर सकते हैं या राइट now start कर सकते हैं कि अभी के अभी मेरी स्ट्रीम स्टार्ट हो जाए। आप किससे करना चाहते हैं, वेब काम से करना चाहते हैं या तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लगातार स्टार्ट हो जाएगी और ये ऑनलाइन स्ट्रीम पे जाएगा और सीधा ही सभी को एक नोटिफिकेशन हो जाएगी और आपकी जो चैनल की स्ट्रीम है वो सीधा ही ऑनलाइन शो करेगी लोगों को कि आप लाइव आ चुके हैं youtube के ऊपर और लाइव आप बात कर रहे हैं youtube के ऊपर। तो ये करने के लिए आपको सिर्फ स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है और सीधा ही आपका जो वेब कैम है, जो आपका मोबाइल का है, मोबाइल का फ्रंट कैमरा या आपके लैपटॉप का फ्रंट कैमरा, वो एक्टिवेट हो जाएगा और आप सीधा ही लाइव स्ट्रीम पे आ जाएंगे। तो मैं इसे बैक कर लेता हूँ यहाँ पे। तो बैक करने के बाद मैं सीधा फिर दोबारा उसी ऑप्शन पे आ गया हूँ। अब मैं सीध करता हूँ क्रिएट अ पोस्ट। अब क्रिएट अ पोस्ट में क्या किया जाता है, देखिए फ्रेंड, जब से कि आप फेसबुक पे पोस्ट डालते हैं, कोई पिक्चर डालते हैं, फोटो डालते हैं, ट्विटर पे फोटो डालते हैं, पिंटरेस्ट पे फोटो डालते हैं, इसी तरह की यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलती है। यहाँ से आप अलग-अलग तरीके की पोस्टों को दिखा सकते हैं या बता सकते हैं। जैसे कि मैं कोई पोस्ट को पोस्ट करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, सीधा ही उसका लिंक यहाँ पे घेर सकता हूँ अगर आप घेरना चाहें। अगर आपके चैनल की अपनी वीडियो है तो यहाँ पे आप वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। वीडियो वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आप उस वीडियो को डालना चाहते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए ऊपर और उस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। अब वो वीडियो यहाँ पे फाइंड की जाएगी कहाँ पे है वीडियो, तो यहाँ पे वो क्लिक कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो वही है जो आप पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे सिलेक्ट एंड इंटरेस्ट। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो वो वीडियो यहाँ पे शो हो जाएगी। और शो होने के बाद यहाँ पे आप वो चीज़ों को लिख सकते हैं जो कि आपने इस वीडियो में बताई हुई है। तो जैसे कि यहाँ पे जियो, तो मैं यहाँ पे सिर्फ ये लिखूँगा कि welcome back BSNL, क्योंकि जो मेरी वीडियो का मेन टॉपिक है वो यही है। यहाँ पे आप हैशटैग दे सकते हैं, जैसे BSNL, आपके हैशटैग भी यहाँ शो करेंगे। तो मैं यहाँ पे सीधा इसे पोस्ट कर देता हूँ। अब मैं जैसे ही इसे पोस्ट करूँगा, ये सभी को, जितने ही मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्हें नोटिफिकेशन जाएगी और आप देखेंगे कि हैशटैग यहाँ पे शो कर रहा है, ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है। ये सारी की सारी नोटिफिकेशन जितने ही मेरे सब्सक्राइबर हैं उनके पास गई होगी कि BSNL के ऊपर एक वीडियो आई है, उनका ये है। अब आगे करते हैं अगली ऑप्शन के ऊपर जाने के लिए, तो मैं बैक करता हूँ, इसको मैं यहाँ से काट देता हूँ। अब बैक आके मैं दोबारा क्लिक करता हूँ। अब बात करते हैं न्यू अप प्ले लिस्ट के बारे में। न्यू अप प्ले लिस्ट क्या होती है? न्यू अप प्ले लिस्ट ये चीज़ है कि जब भी आप कोई वीडियो की एक से ज़्यादा बना लेते हैं, जैसे एक ही टॉपिक के ऊपर आपने आठ वीडियो बना ली है, तो वहाँ पे आप एक न्यू अप प्ले लिस्ट बना सकते हैं। यहाँ पे उस प्ले लिस्ट का नाम दीजिएगा, यहाँ पे उसके बारे में कुछ लीजिएगा और ये यहाँ पे आपने हमेशा पब्लिश करना है। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आपने वही रखना है, न्यूएस्ट रखना है, तो यहाँ पे आप लिख करिएगा। और जो भी वीडियो को आप ऐड करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि वो लिस्ट में आपने काफ़ी सारी वीडियो बनाई है, एक ही टॉपिक पे वीडियो बनाई है। जैसे कि मैंने ये दो वीडियो BSNL के ऊपर बनाई है, तो मैं ये वीडियो को ऐड करूँगा, यहाँ पे मैं डन कर दूंगा और ये एक प्लेलिस्ट बन जाएगी अलग से BSNL के ऊपर कि BSNL के ऊपर यहाँ पे दो वीडियो बनी हुई है और दो वीडियो की वो अलग से एक केस स्टडी बना देगा, या फिर आप कह सकते हैं ये अलग से एक टॉपिक जनरेट कर देगा वहाँ पे कि बी एस एन एल के ऊपर के बाद इनके बाद दो वीडियो, आप ये भी आराम से यहाँ पे कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं। अब अगले ऑप्शन आती है, लास्ट ऑप्शन है न्यू प्रोडक्ट। मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है क्रिएट अ न्यू प्रोडक्ट, या आप कुछ एडिट करना चाहते हैं या इसकी आर एस एस फीड बनाना चाहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे आर एस एस फीड क्या होती है। देखिए फ्रेंड, अगर आप एस ई ओ या डिजिटल मार्केटिंग का काम करते हैं तो आपको पता होगा कि आर एस एस फीड को यूज़ किया जाता है प्रमोट के, प्रमोशन के लिए। जैसे कि आप इसकी डायरेक्ट मिशन कराते हैं या फिर अलग अलग टाइप की मिशन होती है, उसमें इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये प्रोडक्ट कॉस्ट के ऊपर ही डिपेंड करती है और प्रोडक्ट कॉस्ट के ऊपर ही दिखाई जाती है। अब इसमें भी सेम वही प्रोसीजर है। यहाँ पे आपने नाम डालना है, जो भी आप नाम डालना चाहते हैं। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, जो भी आप लिखना चाहते हैं। यहाँ पे आपको टेम्पलेट इसलिए ऐड करने के लिए बोला गया क्योंकि आपकी जो भी प्रोडक्ट या सर्विस होगी वो किसी प्रोडक्ट के ऊपर होगी, तो उसकी वहाँ पे आपको एक इमेज लगानी होगी। सेम इन्हें ऐसे ही रहने दीजिएगा। अगर आप अभी पोस्ट करना चाहते हैं तो ऐसे ही, अगर आप पोस्ट नहीं करना चाहते प्राइवेट कर लीजिएगा या अनलिस्टेड कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको शेड्यूलिंग की ऑप्शन नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे ऐड करना आपने उसी तरह उन्हीं वीडियो को जो उस प्रोडक्ट के ऊपर बन, बनाई हुई है या उस प्रोडक्ट के बारे में आपने बताया हुआ। सेम वही प्रोसीजर है। यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपने डन करना है। जैसे ही आप डन करेंगे वो यहाँ पे शो करेगी और शो करने के बाद आप यहाँ पे क्रिएट कर देंगे और वो वहाँ पे रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाएगा। Thank you so much आप सबका वीडियो।